Avgun Kadhe Gun Grahe, हारे से होए जीत, साहेब से सन्मुख सदा, ब्रह्म सृष्टि की यही रीत। यह चौपाई सेवा पूजा की है। आज मैं इस चौपाई पर थोड़ा सा बोलने जा रही हूँ। सुंदर साथ जी, हम सब जानते हैं कि कोई भी व्यक्ति जन्म से पापी स्वभाव का नहीं होता है। जब एक बच्चा जन्म लेता है तब उसका मन निर्विकार होता है, उसके अंदर कोई भी विकार नहीं होते हैं। पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है, संसार में रहता है, समझता है, वैसे वैसे उसके अंदर भिन्न भिन्न विचार आदतें आने लगती है। उसके मन में दूसरों के प्रति सही गलत अच्छे बुरे के कई सारे भेदभाव आने लगते हैं। वो जैसे जैसे दुनिया में रहता है वैसे वैसे उसके अंदर अनेक अवगुण भी आ जाते हैं। माया के प्रभाव के कारण, इंद्रियों की प्रबल, प्रबलता के कारण जीव में अनेक अवगुण पैदा हो जाते हैं। हमारे अंदर जो षट विकार है उसके कारण ही हम अपनी आध्यात्मिक उन्नति से परे हो जाते हैं। अन्यथा कोई भी व्यक्ति, कोई भी जीव पापी स्वभाव का नहीं होना चाहता है। गीता में श्री कृष्ण जी ने कहा है, नरकस्य त्रिविधं द्वारम नाशनम आत्मानः कामः क्रोधः तथा लोभः तस्मात् एतत् त्रयं त्यज्येत। अर्थात काम, क्रोध और लोभ ये तीनों नरक के द्वार है। इसको त्यागे बिना कोई भी व्यक्ति, कोई भी जीव प्रसन्न नहीं रह सकता है। हमें अपने अवगुणों को गुणों में परिवर्तित करना है। कोई भी अनपढ़ से अनपढ़, ना समझ से ना समझ व्यक्ति भी नरक में नहीं जाना चाहता है। हर कोई यही चाहता है कि सुख मिले, शांति मिले, शरीर रहते हुए भी और शरीर छोड़ने के बाद भी। तो हम अपने अवगुणों को कैसे गुणों में परिवर्तित करें? प्रकाश हिंदुस्तानी में विश्वा प्रकरण है गुण फिराने का। उस प्रकरण में यह बात दर्शाई गई है कि हम अपने अवगुणों को गुणों में कैसे परिवर्तित करें। जो अवगुण है, काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, तृष्णा, ये सब माया के गुण कहलाते हैं, जो जीव के साथ जुड़ने पर अवगुण कहलाते हैं। इसी अवगुणों को हमें अपने धनी के तरफ केंद्रित कर दिव्य गुणों में परिवर्तित करना है और ऐसा करके हम आध्यात्मिक क्षेत्र में विशिष्ट उपलब्धि प्राप्त कर सकते हैं। तो हम अपने अवगुणों को गुणों में कैसे परिवर्तित करें? काम एक ऐसा विकार है जो साधारण मनुष्य तो का बड़े बड़े ऋषि मुनि देवी देवताओं को भी परेशान कर देता है। इसी काम से सृष्टि है, लेकिन यही नरक का द्वार भी है। तो इससे बचने के लिए हमें अपने नकारात्मक विचारों को सकारात्मक की तरफ ले जाना है। तो कैसे ले जाए? प्रकृति का एक सिद्धांत है कि जो कुछ भी है वो सही है, ठीक है। तो कैसे ठीक है? इस बात को मैं एक उदाहरण से समझाना चाहती हूँ। एक खेडूत अपने खेत में कड़ी धूप में काम करके थक गया, तो वो थोड़ी देर विश्राम करने के लिए एक आम के वृक्ष के नीचे जाकर के लेट गया। उतने में उसकी नजर डाली पर लगे हुए आम पे गई और वो अपने मन में सोचने लगा कि आम कितना मीठा होता है, तो परमात्मा ने उसे इतना छोटा क्यों बनाया? इससे तो तरबूज या कद्दू की तरह बड़ा बनाना चाहिए था। परमात्मा ने इसे छोटा क्यों बनाया? क्योंकि ये तो बहुत ही टेस्टी से, उसको बड़ा होना चाहिए था। वो ऐसा सोच ही रहा था अपने मन में कि तब ऊपर से एक आम गिरा और सीधा जाकर के खेडूत के सिर पर लगा और सिर पर लगने की वजह से उसे बहुत ही दर्द होने लगा। तब जाके उसे समझ में आया कि परमात्मा ने जो कुछ भी बनाया है वो सही है। अगर बड़ा होता, तरबूज की तरह बड़ा होता, तो उसके सर का क्या होता। इसीलिए सुंदर साथ जी, जो हमें ये दिख रहा है ना, ये प्रकृति है, जो कुछ भी परमात्मा ने बनाया है वो ठीक है, अपनी अपनी जगह पे वो सही है। बस उसका प्रयोग हमें करना आना चाहिए। उसका प्रयोग कैसे करें वो हमारे ऊपर है। उसी तरह अफीम एक विष है, पर उससे औषधि बनाई जाती है। और सर्प का विष मनुष्य के लिए घातक होता है, लेकिन सर्प के काटने पर उसी सर्प का विष औषधि के रूप में काम करता है। उसी तरह हमारे अंदर बहुत सारे अवगुण हैं, काम भी है, क्रोध भी है, लोभ भी है, मोह भी है, अहंकार है। तो हम इसे सकारात्मक भाव में कैसे लें? काम ऐसा विकार है, ये जो हमारा मन है, जो मनुष्य अब शरीर के आकर्षण में आकर वो विकारग्रस्त हो जाता है, विषय वासनाओं के जंजाल में फंसा रहता है। इसी कारण हम जन्म मरण के चक्र में घूमते रहते हैं। तो इसी काम की इच्छा को हमें सकारात्मक तरफ ले जाना है, राज्य की तरफ ले जाना है। अगर इसी काम की इच्छा को हम दिव्य इच्छा में, पर ब्रह्म की इच्छा में परिवर्तित कर दें तो राज्य को पाना बहुत ही सरल हो जाएगा। हम चाहना करें तो किसकी करें? मात्र और मात्र राज्य की करें। हमें हर पल अपने धाम धनी की चाहना करनी चाहिए, ना कि संसार की चाहना करनी चाहिए। इसी काम की वजह से हमें जन्म मरण के चक्र में घूमना पड़ता है, न जाने कितने कष्ट सहने पड़ते हैं। इसी काम को हम एक जन्म तो क्या लाखों जन्म भोग चुके हैं, फिर भी ये हमारी काम की इच्छा खत्म होने का नाम ही नहीं लेती है। अगर इसी इच्छा को हम अपने धनी की तरफ मोड़ दे तो हमारा ये जीवन है वो धन्य धन्य हो जाएगा। उसी प्रकार हमारे अंदर काम भी है। मैं भी जाती हूँ। हम उसी प्रकार हमारे अंदर क्रोध भी है। सुंदर साथ जी, जब भी हमें क्रोध आए तो हमें समझ लेना चाहिए कि सामने वाले का नुकसान तो हम करेंगे ही, पर सबसे ज्यादा नुकसान हमारा ही होगा। क्रोधो नाशते धैर्य, क्रोधो नाशते श्रुतम, क्रोधो नाशते सर्वम, नाशति क्रोधो समो रिपु। अर्थात क्रोध मनुष्य के धैर्य, सुनने की शक्ति, बुद्धि, ऐसे कई सारे जो हमारे अंदर गुण होते हैं उसका विनाश कर देता है। इसीलिए कहा जाता है कि हमारा क्रोध ही हमारा सबसे बड़ा शत्रु है। क्रोध को ना उम्र की मर्यादा होती है और ना जान की, वो कब कहाँ और किस कारण से पैदा हो जाए वो कोई नहीं जानता। वो किसी भी समय पैदा हो सकता है। और जब क्रोध पैदा होता है तब व्यक्ति अपने विचारने की शक्ति को खो देता है, बुद्धि पर अहंकार छा जाता है। वो क्रोध में इतना अंधा हो जाता है कि वो परिणाम की चिंता किए बिना अपनी संपूर्ण शारीरिक और मानसिक शक्ति को उस एक वक्त, एक वस्तु पर केंद्रित कर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि वो नॉर्मल अवस्था में जो कार्य नहीं करना चाहता है ना, वो कर बैठता है।
अभी आप कोई भी कारागार में जाकर के देखिए सुंदर शाह जी, अधिकतर अपराधी क्षण भर की क्रोध का दंड भोगते हुए नजर आएंगे। फिर भी हम अपने क्रोध पर अंकुश नहीं लगा पा रहे हैं। अगर यही क्रोध हम चितवनी के मार्ग पर लाए कि हमें Tartam-Vani मिले हुए कितने समय हो गए हैं, फिर भी हम अपने धन को अपने धाम हृदय में नहीं बसा पा रहे हैं। हमें इसी बात का क्रोध आना चाहिए कि हम अपने धनी के साथ बातें क्यों नहीं कर पा रहे हैं, हम ध्यान चितवनी क्यों नहीं लगा पा रहे हैं। सुंदर साथ जी, अगर इसी क्रोध को हम अपने राज्य की तरफ मोड़ देंगे तो राज्य को पाना सरल हो जाएगा। और दूसरा है मोह, लोभ। हमारे अंदर लोभ आ जाता है। क्यों? धन के लिए, पद के लिए, प्रतिष्ठा के लिए हम अपनों को धोखा दे देते हैं। मित्र मित्र को जहर दे देता है, बाप बेटे के रिश्ते में दरार आ जाती है। क्यों सुंदर शाह जी? प्रबल लोभ की इच्छा की वजह से। अगर इसी लोभ को हम राज्य की तरफ मोड़ दें, हमें लोभ हो तो किसके लिए होना चाहिए? राज्य का लोभ होना चाहिए हमें। अगर हम संसार का लोभ करना छोड़कर राज्य के तरफ ये हमारा जो लोभ है वो मोड़ देंगे, सिर्फ और सिर्फ हम राज्य का ही लोभ करें, राज्य का ही मोह करें, तो राज्य को पाना, अपने धाम हृदय में बसाना कोई बड़ी बात नहीं है। यही जो तीनों नरक के द्वार कहे जाते हैं, अगर इसी को हम अपने नकारात्मक विचारों से सकारात्मक की तरफ ले जाएंगे, राज्य की तरफ ले जाएंगे, तो ये तीनों हमें अखंड मुक्ति के द्वार तक ले जाने के लिए सक्षम है।